नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है कहानी नीरू की है पंजाब की नीरू की शादी दिल्ली के राहु से होती है दिल्ली कितना बड़ा शहर है ना लेकिन आप लोगों का घर तो बहुत छूटा है हमारे पंजाब में तो ये बड़े बड़े घर होते हैं कि मज़ा ही आ जाता है कोई बात नहीं नीरू मैं भी तुम्हारे लिए बहुत बड़ा मकान बनाओगा बहुत जल्दी नीरू के पिता जहां पंजाब की जाने माने व्यापारी थे वहीं उसका पती राहुल दिल्ले में एक सिंपल नौकरी करता था मा यहां तो घी मकन इतना महंगा है कि क्या बताऊं मैं तो तरस ही जाती हूँ घी खाने के लिए नीरू की मा को ये सुनकर बहुत दुख होता है मेरी बेटी को घी नसीब नहीं हो रहा है और ये बहु यहां बैटकर घी में शक्कर डाल रही है देख वनिता मैं साफ कह रही हूँ इस घर में जितना घी आएगा उतना ही मेरी बेटी के घर दिल्ली भी जाएगा औरे ये क्या बात होती मा जी बेटी का उतना ही करो जो अच्छा लगे अब क्या माईके से घी और मक्षन तक की सप्लाई करोगी आप हाँ मेरी बेटी किसी चीज को तरसे मुझसे बढ़ता आश नहीं होता अब क्या था नीरो के माईके में दो किलो घी आता तो दो किलो दिल्ली जाता नीरो के पास एक दिल मा बड़ी गर्मी पढ़ती है दिल्ली में इस घर में तो एक ही एसी है और वो भी ड्रॉइंग रूम में सारा परिवार एक ही कमरे में सोता है मा बेटा वो तो हर घर की कहानी है यहां भी एक ही एसी है अरे बिल इतना आता है कि क्या बोलू तबी वहां राकेश आ जाता है मा थोड़ी दिर में यहां कुछ प्लंबर आएंगे मेरे कमरे में एसी लगाने ज़रा जान से लगवा देना न मा ओए ऐसे कैसे तेरे कमरे में एसी लगेगा हाँ हा राकेश एक बार बाद तो कर लेता अरे पापा वो वनेता को गर्मी में नीन नहीं आती ड्राइंग रूम में सब के साथ सोने में वो अनकमफर्टेबल है इसलिए अरे पूरे परिवार के साथ वहां तेरी बेहन नीरू भी तो सोती है वो नहीं हो रही क्या अनकमफर्टेबल अगर एसी लगेगा तो एक दिल्ली में तेरी बेहन के कमरे में भी लगेगा तभी तु लगा सकेगा राकेश वनेता को सारी बात बताता है वनेता करती भी क्या? मन मार कर बैठ जाती है मा ये लोग ठीक नहीं है, क्या करूं मैं? अरे बेटी, यहां आजा तू, यहां कर रहे ले अरे छोड़ दे ऐसे पती को कैसे छोड़ दू मा? समाज क्या कहेगा? लोग क्या कहेंगे? वैसे भी मेरा एक बेटा है मयंग अरे हटा बेटा, तेरी उम्र ही क्या है? इतनी परेशान रहेगी, तो काम कैसे चलेगा? खेट, बात आई गई हो जाती है, मा को लगता है कि नीरू ठीक है तो वहीं नीरू के मन में एक ही लाइन चल रही होती है यहां आजा हम्म, मा ने तो बोल ही दिया है कि यहां आजा बस, मयंग थोड़ा सा बड़ा हो जाए इन गरीबों को छोड़कर मैं वापस मा के पास ही चली जाओंगी वो इसी सोच में बाजार में चल रही थी कि मैम, आपका दुपट्टा जमीन को छोड़ा है नीरू जैसे ही उस लड़की की तरफ देखती है, देखती ही रह जाती है हाई रे, कितना सुन्दर लड़का है यह अब क्या हुआ, मैंने कहा आपका दुपट्टा तुखोदी उठा कर दे दो ना लड़का समझ जाता है कि नीरू उस पर फिदा हो चुकी है वो उस से उसका नंबर लेकर चला जाता है अब क्या था, नीरू और रोहित में लगातार बाते होने लगती है मैं हर्याणा का रहने वाला हूँ, यहाँ एक बड़ी कंपनी का मैनेजर हूँ अच्छा, और कितने बच्चे हैं तुमारे? बच्चे? अरे, मेरी तो शादी भी नहीं हुई है तुम बताओ, शादी करोगी? नीरू शर्मा जाती है अब, लेकिन मैं तो पहले से ही शादी शुदा हूँ मुझे फर्क नहीं पड़ता पस तुम शादी कर लो भाग चलते हैं बहुत पैसे वाला हूँ मैं हमेशा खुश रखूंगा तुम्हें नीरू रोहिद से मिलकर सारा प्लैन बना लेती है और फिर एक दिन घर से भाग जाती है दोनों शादी कर लेते हैं शादी के बाद क्या बाद है नीरू? तुम्हें परिशान सा देखता हूँ सब ठीक तो है न? हाँ हाँ सब ठीक है ये कहते कहते ही वो रोने लगती है अरे क्या हो गया? रो क्यों रही हो? मैंने तुम से एक बात चुपाई है और वही बात अब मुझे परिशान कर रही है रोहिद मेरा एक बेटा भी है उसका नाम मयंक है क्या बात कर रही हो? ये तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? देखो नीरू मेरी मा को मैंने ये नहीं बताया है कि तुम शादी शुदा हो बच्चा मैं मैंनेज नहीं कर पाऊंगा नीरू को समझ में नहीं आता कि वो क्या करे तुम उस बच्ची को अपनी मा को क्यों नहीं दे देती? नीरू चुपके से मा को फोन करती है मा, क्या मयंक को तुम रख सकती हो? बेटा, मैं राकेश के साथ बात करती हूँ आखिर घर का बेटा वही है जो वो बोलेगा वैसे भी बेटा, तुने जो किया है ना उसके बाद से पुरा घर तेरी बुराई कर रहा है मैं भी अब किसी से तेरे लिए लड़े नहीं सकती राकेश बेटा नीरू ने तो जो किया, बहुत ही बुरा किया लेकिन मैं सोच रही थी कि क्यों ना मयंग को हम यहां ले आए तबी वनीता बोल पड़ती है वा जी, ऐसे कैसे यहां ले आए? यहां क्या भंडारा भरा है? और जिस बच्ची की मा ने नहीं सोचा, उसके लिए हम क्यों सोचे? नीरू को एक बार तो अपने बच्ची के बारे में सोचना चाहिए था ना? अरे लेकिन तेरे पास भी तो लड़का नहीं है ना वनीता? मा, वनीता ठीक बोल रही है कल को वो बड़ा होकर इसी घर का हिस्सा मांगेगा तो हम क्या करेंगे? मा कहती भी तो क्या? वो चुप रहे जाती है वही नीरू का पहला पती कहता है मा, अगर आज भी वो वापस आ जाये तो मैं उसे माफ कर दूँगा बेटा, गरीबी चीजी ऐसी है, क्या करेगा? तू तो अब मैंग का सोज वो बिचारा तो बिना मा का हो गया मैंग के खातिर तू दूसरी शादी कर ले बेटा लोगों के लाग समझाने के बाद नीरू के पहले पती के शादी रिद्धी से हो जाती है कि अब देखो जी, मैंने शादी सर्फ बच्चे के खातिर की है वही नीरू के दूसरे पती के मन में ये बात घर कर जाती है कि नीरू एक मासूम बच्चे को उसके खातिर छोड़ कर आई है अब देखो नीरू मुझे लगता है कि जो आरत अपनी कोख का बच्चा छोड़ सकती है वो तो कुछ भी कर सकती है कल को तुम्हें मुझसे अच्छा कोई मिल गया तो तुम तो मुझे भी बाई बाई करतोगी न नीरू को अब उसका दूसरा पती ताने देना शुरू करतेता है तंग आकर नीरू उसकी यहां से भाग कर अपने पहले पती के पास चली जाती है लेकिन ससुराल में क्या लेने आई है नीरू मैं अंको नहीं नहीं सासु मा मुझसे गल्दी हो गई मुझे माफ कर दीजिए नीरू अब वक्त खत्म हो गया है मेरी शादी हो चुकी है तो छोड़ दो ना उसे हमारा बच्चा है मैं आपको अपनी मा नहीं मानता मेरी नहीं मान तो बहुत अची है नीरू मैं के बाद सुनकर समझ जाती है कि उसके पास अब ना आसमान रहा ना ही समीन तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और इस वीडियो को लाइक वर शेयर जरूर करें धन्यवाद